दोस्तों, यदि आप और Crypto Currency मार्केट से ख़रीदना चाह रहे हैं और अभी प्लान बना रहे हैं कि और बाइंग थोड़ी कर सके, तो यार कंफ्यूजन है कि कौन से कॉइन आपको बाय करना चाहिए, कौन से कॉइन नहीं खरीदना चाहिए। तो आज के इस Video में मैं यही बताने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग, मैं स्वयं यहां पर एंट्री बना बढ़ा रहा हूं अपनी, तो मुझे कन्फ्यूज़न था, मैंने रिसर्च करी, स्ट्रेटजी अपनाई और मैंने देखा कि हाँ यार मुझसे गलत डिसीजन होते होते बचा। आज के टाइम पे देखिए कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा स्थिति में है और हम कई बार ये सोच लेते हैं कि देखिए XRP बढ़ रहा है तो XRP में एंट्री ले ले, तो कहीं दूसरा कॉइन बढ़ रहा है तो उसमें एंट्री ले ले, जो नहीं बढ़ रहा है उसको खरीद ले। सही से खरीदना कौन से कॉइन चाहिए एक्चुअल में वो नहीं पता होता है और कई बार गलत डिसीजन हमारा अब जाके इन्वेस्टमेंट बढ़ ही नहीं पाता है और उल्टा लॉस हो जाता है हमें, और पुराना जो प्रॉफिट है वो भी उसकी वजह से गंवाना पड़ता है। तो ये गलती आपके साथ ना हो, इसीलिए ये Video बना रहा हूँ। और शायद जिन्होंने एंट्री बना ली है उन लोगों के लिए भी एक ये मैसेज है, ये स्ट्रेटजी काम की है जो शायद आगे आपको काम आ सकती है और अभी भी काम आ सकती है। तो सबके लिए ये Video है, ऐसा मत समझना कि केवल खरीदने वालों के लिए ये Video है, सीखने को बहुत कुछ मिलने वाला है। एंड तक वीडियो वॉच करना। सबसे पहले तो आप ये समझो, किसी भी कॉइन में एंट्री बढ़ाने से पहले आपको ये समझना चाहिए कि क्या उसमें अभी ग्रोथ के पोटेंशियल है। अब ये कैसे समझे, देखो सबसे पहले तो आपको अब जाके बिटकॉइन वगैरह में इन्वेस्ट करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी 1 लाख पहुंच गया है, अब ये ज़्यादा से ज़्यादा 2 लाख पहुंचेगा, पैसा डबल होगा। अगर इससे बड़े प्रॉफिट के साथ आपको जाना है तो आप जा सकते हैं, दूसरे कॉइन बहुत सारे पड़े हुए हैं जिसमें बड़ी ग्रोथ है। सबसे पहले तो ये समझो, जो ये बुल सीजन है कम से कम 6 महीने की पहली साइकिल है, जिसमें से हमने 1 महीना गवा दिया है नवंबर। वैसे ही आप एंट्री लेट ले रहे हो तो प्रॉफिट तो वैसे कम मिलना है, पर ठीक है, जो भी मिलेगा मिलेगा ही मिलेगा। एंट्री तो बन सकती है, ये मैं एक लाइन में कहूँ कि एंट्री तो बनाई जा सकती है, क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा आगे जा रहा है, जाने को है। बहुत सारे लोग यही कन्फ्यूज़न में कि सर ये बिटकॉइन जाते जाते रुक गया है तो एंट्री बनाए या नहीं बनाए, तो बना सकते हैं, क्योंकि अभी बिटकॉइन 2 लाख के लेवल पर जाएगा। छियानवे सत्तानवे हज़ार डॉलर पर बड़ी बड़ी व्हील्स करोड़ों अरबों रुपये लगा के बैठी है, तो वो वही समझदारी से ही लगा के बैठी है, पागल नहीं है। मतलब सिंपल से उनको कुछ पता है कि मार्केट यहाँ तक जाएगा, इसलिए वो एंट्री ले रही है। और दोनों कैंडल इसी दिशा में बता रही है, हैमर बन रही है, मतलब ब्रेकआउट कभी भी आ सकता है। बात करें कौन से कॉइन खरीदे, तो देखिए यहाँ पर मैं आपको एक लाइन में जवाब दूं तो कॉइन बताने से पहले आपको ये समझना चाहिए कि जो कॉइन बढ़ चुके हैं उसमें एंट्री मत लो, क्योंकि अब ऑलरेडी इतना पंप हो चुके हैं, अब ये कितना देंगे। आप मुझे बताओ, XRP 30 दिन में 412% बढ़ चुका है, अब इसमें और कितनी गुंजाइश होगी।
अभी कुछ दिन पहले एंट्री बनती थी इसमें, लेकिन अब मैं शायद इसको मना कर रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी 400% पंप दे गया है, 4 गुना पैसा कर दिया है और लार्ज कैप कैटेगरी के कॉइन ज़्यादा से ज़्यादा 5 6 7% पंप देते हैं, 10% दे देंगे, वो भी बहुत बड़ी गुंजाइश रहेगी। तो XRP में अब एंट्री बनाने का कोई मतलब नहीं है। अभी भी ऐसे कॉइन हैं जो शायद अभी नहीं बढ़े हैं, जिनमें एक बड़ी रैली के एक्सपेक्ट है। यहाँ पर आप ऐसे समझो कि देखो फर्स्ट फेज में हमने देखा था सोलाना वगैरह बहुत तेज़ी से बढ़ रहे थे, डोज कॉइन बढ़ रहे थे, अब वो रुक गए हैं बढ़ते बढ़ते। आपने XRP को सोते हुए देखा था, अब जाके कार्डानो XRP बढ़ने लगे हैं और उन्होंने खतरनाक रिटर्न दे दिया, जो सोलाना जैसे कॉइन को पीछे छोड़ देता है रिटर्न के मामले में। आपने देखा था ट्रोन कॉइन नहीं बढ़ रहा था, वो 7 दिन में 107% बढ़ा। मीम कॉइन उस टाइम बढ़ गए थे, अब नहीं बढ़ रहे हैं। तो crypto मार्केट की खूबसूरती यह है कि सभी कॉइन का नंबर यहाँ पर आता है। तो आपको ऐसे कॉइन में इन्वेस्ट करना चाहिए जो शायद अभी नहीं बढ़े हैं, जिनके बढ़ने के चांसेस हैं। अब कहीं ऐसे नहीं है कि आपने एरा गेरा नत्थू खेरा कॉइन पकड़ लिया कि बोले ये नहीं बढ़ा अब इसमें मैं ले लेता हूँ एंट्री। अब ये वही होता है कि स्किप कर करके वीडियो देखोगे, आधी जानकारी सुनोगे आधी नहीं सुनोगे। सर ने बोला कि जो बढ़ गए उनको नहीं लेना है, बस इतना सुन लिया, वो क्लिप छोटी सी स्किप कर दिया। उसके बाद मैंने बोला कि देखो ऐसे कॉइन मत ले लेना नत्थू खेरे जैसे, वो नहीं सुना। अब आप मेरे माथे आ जाते हो। तो यहाँ पर वही चीज़ें मैं बता रहा हूँ कि पूरा वीडियो देखो और फाइनेंशियली एडवाइस नहीं है, आप अपने फाइनेंशियल से फाइनेंशियल एडवाइस से राय लेके ही इन्वेस्टमेंट करिए, ये कोई इन्वेस्टमेंट सलाह नहीं है, पर्सनल राय है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखो तो वर्तमान में एक मैं दिखा रहा हूँ, देखो XRP उस टाइम सोया हुआ था, सोलाना बढ़ रहा था, अब XRP बढ़ने लग गया है। टोन कॉइन को देखो, ट्रोन कॉइन को 7 दिन में 106% दिया है, उससे पहले इसने 35% पंप दिया था 30 दिन में। तो अब आप देख लो 24 घंटे में 76% निकाल दिया इसने रिटर्न। अब आप सोचो हम तो सभी एक साथ कॉइन खरीदते हैं, यहाँ तो ट्रोन में अब जाके पंप हुआ है। तो चीज़ें देखो, आप खुद समझ जाओगे कि क्या कुछ चल रहा है मार्केट में। अभी अगर आप देखो मीम कैटेगरी में तो पेपे मतलब स्टार्टिंग में डोज कॉइन और शिबा ने शुरुआत करी थी, ऐसा लगा था दोनों बाहर निकल रहे हैं, तूफान मचा रहे हैं, लेकिन वो फिर अब रुक गए और पेपे और बोंक बढ़ने लग गए थे एक टाइम। अब उनका ग्राफ रुका है और शिबा ने अभी 15% तक पंप दिखाया है। आप देखो 23 दिन में, मतलब 7 दिन में ये 23%, बाकी सभी कॉइन उससे नीचे ही है। तो सभी का नंबर आ रहा है। ब्रीट ने अच्छा खासा पंप दिखा निकाल दिया है। तो एंट्री बनानी है तो आपको नए कॉइन उभरते हुए कॉइन में बना लो, खासकर जो अभी नहीं बढ़े उनमें बढ़ा लो। ये मत देखो कि ये बढ़ चुका है तो इसमें बनाओ। आप जैसे कुछ अच्छे कॉइन में आपको यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ जिसमें आप एंट्री बना सकते हैं। टॉप 10 ये कॉइन है जो डेफिनेटली यहाँ पर बढ़ना है। चलो सबसे पहले तो रिस्क कम करने के लिए इथेरियम एक अच्छा कॉइन हो जाएगा, इथेरियम में आप एंट्री बना लो। इसके बाद आपको नीचे जाना चाहिए। नीचे जाने के बाद एक शिबा इनू में मैं एक रैली के एक्सपेक्ट देख रहा हूँ कि एक झिझक सी रैली यहाँ पर आने को है जो शायद कभी भी स्टार्ट हो सकती है। तो आप शिबा इनू में एक एंट्री बना सकते हैं। इसके बाद आपको सुई में एक एंट्री बनाना चाहिए। सुई में भी मैं देख रहा हूँ एक ग्रोथ आने की एक्सपेक्टेशन है और एक बड़ी पंप यहाँ पर हम देख रहे हैं। नियर प्रोटोकॉल में एक एंट्री बनाई जा सकती है। नियर प्रोटोकॉल भी अच्छा, अच्छा तेज़ी से बढ़ रहा है और अभी एक और रैली इसमें एक्सपेक्ट है जो अभी आना बाकी है। इसके अलावा आप पेपे में एक एंट्री बना सकते हैं और पेपे में ही, पेपे के साथ, क्योंकि अभी डेढ़ सौ परसेंट का पंप है, अभी और बड़ी रैली इसमें एक्सपेक्ट है, तो पेपे में एक एंट्री और एक बोंक में एक एंट्री, इन दोनों कॉइन में आप एक एक एंट्री बना सकते हैं और एक ब्रीट में बना सकते हैं। ब्रीट एक और तेज़ी से भाग सकता है ये कॉइन। तो मीम कॉइन में ये तीन चार कॉइन ही मैं सजेस्ट करूँगा। इसके बाद आप दूसरे कॉइन में जा सकते हैं। वैसे ज़्यादा कॉइन मत खरीदना, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, जो कम उनमें ही खरीदना, ज़्यादा कॉइन के चक्कर में मत पड़ना। आर्बिट्रम में एक एंट्री बनाई जा सकती है, एक अच्छा खासा पंप इसमें भी मैं देख पा रहा हूँ। इसके बाद मंत्रा में मत बनाना, कोई मतलब का नहीं है। मंत्रा खरीद के ऑलरेडी बढ़ चुका है और कितना बड़ा बढ़ेगा। फैंटम एक अच्छा कॉइन निकल रहा है तो इसमें हमें एंट्री बनाई जा सकती है, ठीक है। तो कितने कॉइन हो गए, हो गए ना कॉइन। अब ओंडो को खरीदने से कोई मतलब नहीं है, ओंडो दो सौ परसेंट तो बढ़ ही चुका है, अब और कितना बढ़ेगा ये, तो ओंडो मत खरीदना। पॉलीगन मेटिक का अगर हम देखें तो ये भी अब खरीदने लायक नहीं बचा है। लाइट कॉइन रहने दो, इसको भी मत खरीदो। आप क्या कर सकते हैं, आप कुछ नए कॉइन आप ले सकते हैं जो टॉप थर्टी थ्री हंड्रेड से नीचे है। नए नए जो उभरते हुए कॉइन है ना, छोटा मोटा अमाउंट उसमें आप लगा सकते हैं, तो वो यहाँ पर किंग मेकर गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, उसमें आप एंट्री बना सकते हैं। तो इस टाइप से आप एक पोर्टफोलियो बनाइए और अभी भी मौका है आपके पास एंट्री बनाने का, क्योंकि ये बड़े पंप अभी निकालने बाकी है। हाँ, सोलाना में एक एंट्री बनाई जा सकती है, क्योंकि सोलाना अभी बड़ा पंप नहीं निकाला है, तो सोलाना का जब टाइम आएगा तो अचानक से ये भी एकदम बढ़ेगा, तो सोलाना में आप एंट्री बनाई जा सकती है। तो I hope यार ये वीडियो एंजॉय किया होगा। इसी टाइप के वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए। मिलते नए वीडियो में, नमस्कार।